सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं Santosh Vaish, blessing team Chicago से। खोरशेद भावनगरी द्वारा लिखी गई the laws of spirit world book के हिंदी ट्रांसलेशन Jivatma Jagat ke Niyam का प्रस्तुत है ऑडियो नंबर तेईस। पिछले ऑडियो में हमने जाना कि जैसा कि विस्पी और रतु ने बताया कि जीवात्मा जगत में जीवात्माएँ पृथ्वी पर अपने प्रियजनों के दुख से दुखी और उनकी खुशी से खुश होती हैं। वो जीवात्मा जगत से अपने प्रियजनों का मार्गदर्शन करना चाहते हैं, पर पृथ्वीवासी उनसे संपर्क करना अच्छा नहीं समझते, जो बात वहाँ के लोगों को, वहाँ की जीवात्माओं को अच्छी नहीं लगती। विस्पी और रतु ने बताया किस प्रकार उन्होंने अपने दुखी माता पिता से संपर्क करके उन्हें शांत किया और उनकी मदद की, उनका मार्गदर्शन किया। उन्हें लगता था कि पृथ्वी की अपेक्षा जीवात्मा जगत से वो अपने माता पिता से ज़्यादा करीब हैं। और अब हम आगे की जानकारी करेंगे। नीना अपनी माँ की बातें सुनकर इतना डर गई कि उसे जीवात्मिक संपर्क नाम के शब्द से ही डर लगने लगा। इतना बड़ा अवसर, एक अद्भुत वरदान, मैं अपना विश्वास खो बैठी। कई वर्षों के बाद जब उसे अपने पति से पता चला, जिसने कई किताबें पढ़ी थी इस वरदान के बारे में, तो बहुत देर हो चुकी थी। नीना ने अपनी माँ को, माँ की बातें भुलाकर अपनी पुरानी क्षमता वापस प्राप्त करने की बहुत कोशिश की, लेकिन असफल रही। उसका डर बहुत गहरा हो चुका था। माँ का कहा मानने का उसे बहुत अफसोस हुआ। नीना की तरह ऐसी कई घटनाएँ हुई हैं, इसलिए हम पृथ्वीवासियों से आग्रह करते हैं कि वो सत्य को जाने बिना किसी को सलाह न दे। अधूरा ज्ञान हमेशा खतरनाक होता है। विस्पी और रतु ने इस प्रकार बताया पृथ्वीवासियों को। अगला संपर्क विस्पी और रतु ने 6 जुलाई 1981 को किया, जिसमें ज़्यादातर आत्माएँ निम्नतर लोकों में निवास कर चुकी हैं। इस विषय में जानकारी दी और बताया कि हम सभी इस धरती पर इसलिए पुनर्जन्म लेते हैं ताकि अपनी आत्मा को शुद्ध कर सकें और उसे उच्चतर स्तर तक ऊँचा उठा सकें। पर हमारी यह इच्छा हमेशा पूरी नहीं होती और ऊपर उठने के बदले अक्सर हम और नीचे गिर जाते हैं। इसलिए हम में से ज़्यादातर लोगों ने दूसरे लोक से छठे लोक तक का अनुभव लिया होता है। केवल कुछ ही लोग ऐसे हैं जिन्होंने पहले लोक का अनुभव लिया हो, क्योंकि प्रथम लोक से बाहर आना बहुत मुश्किल होता है। पृथ्वी लोक पर प्रत्येक आत्मा सौ से दो हज़ार बार तक जन्म ले चुकी होती है। हर एक को विभिन्न प्रकार के अनुभव मिल चुके होते हैं। हर किसी को विभिन्न प्रकार की समस्याओं और परिस्थितियों का सामना करना पड़ता है। हम आपको एक बात और बताएँ। विस्पी ने बताया कि जीवात्माओं को ये अनुमति नहीं होती कि हम धरती वासियों को अपने सारे भेद बताएँ। हम जीवात्माओं को कुछ ही बातें बताने की अनुमति होती है। यदि हम आपको अपने भविष्य के बारे में बता दें तो आप पहले ही उन घटनाओं के लिए तैयार हो जाएँगे और आपका वो पुनर्जन्म किसी काम का नहीं रह जाएगा। विस्पी और रतु का अगला संपर्क 6 अगस्त को 1981 को किया गया, जिसमें विस्पी और रतु ने जीवात्माओं से संपर्क के बारे में भ्रांतियों की जानकारी दी और उन्होंने बताया कि यदि आप समझते हैं कि आपके संपर्क करने से आपके मृतजनों की प्रगति बाधित होती है तो आप पूरी तरह से गलत हैं। बिना जीवात्मिक संपर्क के आपको सही मार्ग बताने और अपने विचार आप पृथ्वीवासियों तक पहुँचाने के लिए हम जीवात्माओं को कई दिन, महीने, साल या फिर कभी कभी तो कई दशक लग जाते हैं। लेकिन जीवात्मिक संपर्क द्वारा कुछ ही घंटों में हम आपको अपनी बात समझा सकते हैं। इसलिए जीवात्मिक संपर्क से मृत आत्माओं की प्रगति बाधित होने के बदले तेज़ी से होती है। जैसा कि पिछले अध्यायों में बताया गया कि उच्चतर स्तर पर एक जुड़वा को अपने दूसरे जुड़वा के ऊँचे उठने की प्रतीक्षा करनी पड़ती है और उसे अपने उस जुड़वे को नीचे गिरने से बचाने के लिए बहुत परिश्रम करना पड़ता है। जब Jivatma Jagat में रहने वाली उच्चतर स्तर पर स्थित जुड़वा आत्मा पृथ्वी पर रहने वाली दूसरी जुड़वा आत्मा तक अपने विचार भेजने की कोशिश करती है तो हो सकता है उसका पृथ्वी पर रहने वाला जुड़वा आत्मा वर्षों तक इस ओर कोई ध्यान ही न दे, लेकिन जीवात्मिक संपर्क से यह कार्य आसानी और तेज गति से हो जाता है। ज़्यादातर पृथ्वीवासी सोचते हैं कि जीवात्मिक संपर्क मृत आत्मा की प्रगति को बाधित करता है। यदि यही कारण है कि बहुत से लोग अपने मृत प्रियजनों के साथ संपर्क करना नहीं चाहते। सच्ची पवित्र आत्माओं और संतों के पास मृत आत्माओं और जीवात्माओं से संपर्क करने की शक्ति होती है। यदि संपर्क से जीवात्माओं की प्रगति बाधित होती तो क्या ऐसी उच्च आत्माओं के पास ये शक्ति होती? आप स्वयं सोचिए। कुछ लोग सोचते हैं कि सावधान रहिए अथवा दुष्ट आत्माएँ आपके शरीर पर कब्जा कर सकती हैं और आप बर्बाद होकर नर्क में चले जाएँगे। ऐसे लोगों के लिए भी हमारे पास कुछ जवाब है, विस्पी ने बताया। पूछा, क्या आप दुष्ट हैं? दुष्ट ही दुष्ट की ओर आकर्षित होता है। हाँ, यदि आप दुष्ट हैं तो आपको जीवात्मिक संपर्क करने से डरना चाहिए, क्योंकि दुष्टता ही दुष्ट आत्माओं को आकर्षित करती है। यदि दुष्ट आत्माएँ आपकी ओर आकर्षित होती हैं तो वो आपके भौतिक मन पर कब्जा कर सकती हैं। लेकिन आप भली आत्मा हैं और किसी भली दिवंगत आत्मा से संपर्क कर रहे हैं तो इसमें बिल्कुल भी नुकसान नहीं है। भली आत्माएँ निश्चित तौर पर आपका बचाव करती हैं और एक भली आत्मा के साथ लगातार जीवात्मिक संपर्क में आप पूरी तरह से सुरक्षित रहते हैं। जिस प्रकार हम अपने घर के दरवाजे दुष्ट लोगों के लिए बंद रखते हैं, उसी प्रकार आपको अपना मन दुष्ट जीवात्माओं के लिए बंद रखना चाहिए और उन्हें अपने मन में प्रवेश करने से रोकना चाहिए। अगला संपर्क 6 सितंबर 1981 को किया गया, जिसमें विस्पी और रतु ने क्यों कुछ लोग जीवात्माओं के संपर्क से डरते हैं इस बात पर चर्चा की। अब पृथ्वी पर बहुत से वैज्ञानिक, मनोचिकित्सक और मनोवैज्ञानिक हैं जो ये साबित करने में सक्षम हैं कि उनका काम सच्चा है। वो सभी जीवात्मिक संपर्क पर गहन शोध कर रहे हैं। कुछ ऐसी भी विचित्र घटनाएँ होती हैं जिनका कोई वैज्ञानिक व्याख्या नहीं की जा सकती और मनुष्यों को अतिरिक्त संवेदनात्मक बोध, मनोवैज्ञानिक और आध्यात्मिक घटनाओं पर विश्वास करना पड़ता है। कुछ नादान लोग तो जीवात्मा जगत के अस्तित्व पर भी संदेह करते हैं और इस बात पर भी कि क्या हम सचमुच में आत्माएँ हैं। कुछ लोग तो पहले नंबर के मूर्ख होते हैं, जो मूर्खतापूर्ण सवाल करते हैं कि क्या सचमुच में ईश्वर है। कुछ लोग जीवात्मिक संपर्क के बारे में बहुत उत्सुक होते हैं और चाहते हैं कि इस विषय में गहरे से गहरे उतरा जाए, इसलिए भी ये जीवात्मा जगत, मृत्यु, जन्म, पूर्व जन्मों इत्यादि के बारे में सब कुछ जानने के लिए कड़ा परिश्रम करते हैं। कुछ लोगों के लिए ये सब जानना मजबूरी होता है। पृथ्वी के लोग हमेशा हर बात का ठोस सबूत चाहते हैं। विस्पी का कहना है, उनका सीमित दिमाग बिना ठोस सबूत के चीजों को स्वीकारता नहीं है। ऐसी चीजों के सबूत मिलना करीब असंभव है, क्योंकि ऐसे लोग बहुत कम होते हैं जिनके पास ईश्वर द्वारा दी गई एक क्षमता होती है। कुछ लोग ऐसे लोगों की नकल करके भोले भाले लोगों को धोखा देकर उनसे पैसे कमाने लगते हैं। इसी कारण कई लोगों को ऐसे ठगों के बीच से सच्चे लोगों को पहचानना बहुत कठिन हो गया है। कुछ लोग इन विषयों में जानकारी प्राप्त करना अच्छा नहीं समझते, लेकिन ऐसा सोचना अज्ञानता की निशानी है। कुछ लोगों को लगता है कि उनकी दुष्टता और बुराइयों का जीवात्मा के द्वारा पर्दाफाश ना कर दिया जाए, इसलिए दूसरों को भी इस विषय में हतोत्साहित करने लगते हैं। कुछ लोगों को उनके माता-पिता, कुछ को उनके शिक्षक या पुरोहितों द्वारा उनका दिमाग भ्रमित कर दिया जाता है। अगले संपर्क ने रतु ने बताया कि आप पृथ्वी पर जन्म लेने का निर्णय क्यों लेते हैं। उन दोनों ने इस विषय पर जानकारी दी। ज्यादातर लोग पृथ्वी पर जन्म लेना नहीं चाहते, क्योंकि वे जीवात्मा जगत में बहुत खुश रहते हैं। जी हाँ, हम उच्चतर लोकों में रहने वाले लोगों की बात कर रहे हैं। ऊँचे उठने की आपकी अधीरता या जोखिम उठाने की इच्छा या आध्यात्मिक रूप से अपने प्रियजनों का पतनशील होने से बचाने के लिए आप लोग पृथ्वी पर जन्म लेने के लिए उत्सुक होते हैं। लेकिन आप में से अधिकतर लोग आपकी आत्मा, आपका अवचेतन मन यही चाहते हैं कि पृथ्वी पर आपका दोबारा जन्म ना हो। ऐसा आपको Jivatma Jagat में अपने संसार की कोई भी बात याद ना रखने के कारण होता है। कुछ लोगों को अपनी आत्मा और अवचेतन मन से यह अनुभव इतना प्रभावी रूप से होता है, प्राप्त होते हैं कि उनके भौतिक मन को इसे सुनना ही पड़ता है। आप Jivatma Jagat में अनुभव और प्रशिक्षण प्राप्त कर सकते हैं, पर उच्चतर स्तर तक पहुँचने में हजारों साल लग जाते हैं। इस कारण पृथ्वी पर जन्म लेकर कुछ सौ सालों में उच्चतर स्तर तक पहुँचने की कोशिश करते हैं, लेकिन इसमें यह जोखिम भी है कि आप इस प्रकार और नीचे के स्तर में भी जा सकते हैं। इससे आपको अपना लक्ष्य हासिल करने में और अधिक लंबा समय भी लग सकता है। यही मैं अपनी वाणी को विराम देती हूँ। आप सबका पेशेंस के साथ सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। शेष अगले ऑडियो में जानेंगे। Thank you, thank you, thank you.